इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। बैक्लोफ 10 टैबलेट को भोजन के साथ लिया जा सकता है। आमतौर पर आपको कम से कम समय के लिए अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए आवश्यक दवा की कम मात्रा का उपयोग करने की कोशिश करनी चाहिए। ज़रूरत पड़ने पर आपको इस दवा को नियमित रूप से लेना चाहिए। कोशिश करें कि कोई भी खुराक न छूटे, क्योंकि इससे दवा कम प्रभावी हो जाएगी। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में थकान, कमज़ोरी, सुस्ती और चक्कर आना शामिल हैं। अगर इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट ठीक नहीं होते हैं या स्थिति अधिक खराब हो जाती है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपका डॉक्टर लक्षणों की रोकथाम या इन्हें कम करने के तरीके बता सकता है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा आपके लिए सुरक्षित है, इसे लेने से पहले अगर आपको कोई मेडिकल समस्या या डिसऑर्डर है तो डॉक्टर को बताएँ। आपको अपने डॉक्टर को उन अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जिन्हें आप खा रहे हैं या लगा रहे हैं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श करना चाहिए। बैक्लोफ टैबलेट के लाभ, मांसपेशियों के आराम, मांसपेशियों को शिथिल। बैक्लोफ 10 टैबलेट एक मसल रिलैक्सेंट है जिसका इस्तेमाल कंकालीय मांसपेशियों को प्रभावित करने वाली स्थितियों जैसे कि कठोरता, सूजन और इन्फ्लेमेशन आदि से राहत देने के लिए किया जाता है। यह दवा मस्तिष्क में कुछ केमिकल मैसेंजर को ब्लॉक करने का काम करती है, जिनसे ये लक्षण होते हैं। यह मांसपेशियों की अकड़न या ऐंठन में प्रभावी रूप से राहत देता है, जिससे मांसपेशियों के हिलने डुलने में सुधार होता है। अधिकतम फ़ायदे के लिए इसे डॉक्टर के बताए दिशानिर्देश के अनुसार ही लें। ज़रूरत से ज़्यादा खुराक या लंबे समय तक इसका सेवन न करें क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है। आमतौर पर आपको सबसे कम पावर वाली डोज लेनी चाहिए जो थोड़े समय के लिए सही ढंग से असर करे। यह आपको रोज़मर्रा के कामों को आसानी से करने में और एक बेहतर जीवन जीने में मदद करेगा। बैक्लोफ टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। बैक्लोफ के सामान्य साइड इफ़ेक्ट: थकान, कमज़ोरी, सुस्ती, चक्कर आना। बैक्लोफ टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएँ, कुचलें या तोड़ें नहीं। बैक्लोफ 10 टैबलेट को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।